नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CHSL 2019 के Tier-1 के maths के पेपर की पहली शिफ्ट के पेपर को डिस्कस करेंगे। मैं सभी 25 क्वेश्चंस करूंगा क्योंकि आधे शिफ्ट में मैंने DI छोड़ दिया था और DI की कंपिलेशन आपको मिल जाएगी, कंपाइल करके मैं प्रोवाइड कर दूंगा एक वीडियो, ठीक है। और मेन से पहले सारे शिफ्ट करवाने थे, I think मैं वादा भी पूरा कर पाऊँगा समय से पहले। और अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नए होना सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपके कोई पर्सनल डाउट है तो आपको यहाँ इंस्टाग्राम आईडी दिख रही होगी, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। और आप अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, जाके जुड़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन जो दिया गया वो कहा गया x is equal to cube root five plus two. तो आपसे पूछा गया कि x cube plus six x square plus twelve x minus twelve की वैल्यू क्या होगी। यहाँ पे प्लस या माइनस होगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, अगर x बराबर इतना दिया गया तो आप x minus two कर लीजिए, x minus two is equal to हो जाएगा क्यूब रूट फाइव। अब दोनों पक्षों का क्यूब कर दीजिए तो ये हो जाएगा x cube minus eight minus three into x into two into x minus two, ये बराबर कितना हो जाएगा पाँच। यानी आपका हो गया x cube minus eight minus six x square plus बारह एक्स बराबर पाँच। या आप कह सकते हैं सबको इधर ले आओ तो हो गया x cube minus six x square plus twelve x minus तेरह is equal to zero. अब दोनों पक्षों में एक जोड़ दो तो हो जाएगा x cube minus six x square plus twelve x minus बारह is equal to one. तो यही निकालना था, यहाँ पे माइनस हो गया, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया the pie chart shows percentage wise distribution of teachers who teach six subjects, ठीक है, six different subjects. Study the pie chart and answer the question. आपको दिया गया परसेंटेज ऑफ टीचर्स, यानी कुल टीचर्स हैं 1650, उसमें से दिया गया कि कितने किस सब्जेक्ट के हैं। तो कहा कि what is the total number of teachers teaching English, maths and physics. English, maths and physics. आपको पता है 26% इंग्लिश पढ़ाते हैं, मैथ्स 14% लोग पढ़ाते हैं और फिजिक्स 18% लोग पढ़ाते हैं। छब्बीस चौदह चालीस और अट्ठारह अट्ठावन प्रतिशत, यानी 1650 के अट्ठावन प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। आप कहेंगे अट्ठावन गुणे सोलह सौ पचास बटे सौ, पचास से काटेंगे दो, पचास से काटेंगे आपका कितना हो जाएगा, अरे पाँच या पंद्रह, पाँच या पंद्रह, दो से कटेगा उनतीस, यानी उनतीस तिया सतासी के साथ हासिल आई आठ, उनतीस तिया सतासी आठ पंचानवे, तो आपका आंसर हो गया नौ सौ सत्तावन, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया in triangle A B C, A B C angle जो है वो सिक्स ए सी बी के बराबर है, ठीक है। ए बी सी, इसमें ए बी सी जो एंगल है वो ए, ए सी बी के छः टाइम्स के बराबर है, यानी अगर ये थीटा है तो ये सिक्स थीटा है, ठीक है। आपसे कहा कि बी ए सी जो है वो five times of A C B है, बी ए सी जो है वो five times of A C B यानी ये फाइव थीटा है। A B is equal to seven दिया गया है, A C is equal to A C is equal to पच्चीस दिया गया। तो आपसे कहा गया बी सी की लंबाई क्या होगी। ध्यान से देखिएगा, अगर पाँच थीटा और छः थीटा और एक थीटा, मैंने आपको एक चीज़ बताया होगा कि सर अगर पाँच थीटा और थीटा का सम छः थीटा के बराबर हो जाए, यानी अगर किसी ट्रायंगल में दो एंगल्स का सम तीसरे एंगल के बराबर हो जाए तो आपको पता होगा कि वो राइट एंगल ट्रायंगल होता है। क्या बताया कि पाँच थीटा और थीटा, छः थीटा बराबर छः थीटा, देखिए ये इन दोनों कोणों का अगर योग निकालेंगे तो छः थीटा आएगा। और आप सीधे कह सकते हैं कि दो कोणों का योग तीसरे कोण के बराबर, यानी कि जो आपका ट्रायंगल होगा वो कैसा हो जाएगा, राइट एंगल। अब राइट एंगल ट्रायंगल हो गया तो इसको बी पे राइट एंगल बना दो, बी के सामने की भुजा पच्चीस, ये आपको दिया गया सात, तो ये आपकी भुजा चौबीस हो जाएगी, यानी आपसे बी सी ही निकालने को कहा गया था। कहा गया if eight digit number four four three two A four three B is divisible by nine and five then sum of A and B is equal. अब देखो अगर आपको four four three two A four three B ये संख्या दी जा रही है और ये संख्या पाँच से डिविजिबल है, तो या तो बी जीरो होगा या तो पाँच होगा, क्योंकि यूनिट डिजिट जीरो या पाँच नहीं होगा तो पाँच से कटेगी ही नहीं। और अगर ये संख्या नौ से डिविजिबल है तो चार चार आठ तीन ग्यारह दो तेरह चार सत्रह तीन बीस, और अगर ये जीरो ले रहे हैं तो बीस हो जाएगा, ए को सात होना पड़ेगा, ठीक है। और अगर हम बी को पाँच ले रहे हैं तो आपको पता चल गया पच्चीस हो गया, यानी ए को दो लेना पड़ेगा, समझ रहे हो। यानी ए प्लस बी या तो सात होगा और या तो सोलह हो सकता है, तो सोलह ऑप्शन में है नहीं, तो आपका कितना हो जाएगा, सोलह ऑप्शन में है नहीं तो कितना हो जाएगा सात। अच्छा मान लो सोलह होता, बाकी सबका सम तो आपको पता है चार चार आठ तीन ग्यारह दो तेरह चार सत्रह तीन बीस, यानी बीस प्लस ए प्लस बी अगर या तो सत्ताईस हो सकता था, बीस से बड़ा ही होगा जो नौ का फैक्टर हो, और या छत्तीस हो सकता था, सत्ताईस हो सकता है, ए प्लस बी बराबर अगर सात हो तो हो सकता है। और अगर हम बात करें कि ए प्लस बी बराबर मतलब छत्तीस होना हो तो ए प्लस बी को कितना होना पड़ेगा, सोलह। अगर ए प्लस बी को सोलह होना है तो अगर हम बात करें ए बी बराबर अगर जीरो हो गया तो ए बराबर सोलह पॉसिबल है नहीं, क्योंकि ए की वैल्यू ऑलवेज नौ से छोटी होगी। और अगर हम बी को पाँच ले लें तो ए को ग्यारह होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल है नहीं, यानी कि ये छत्तीस नहीं ले सकते, यानी हमें लेना पड़ेगा सत्ताईस, और बीस प्लस ए प्लस बी अगर सत्ताईस है तो ए प्लस बी सात हो गया, ऐसे भी कह सकते हैं। कहा गया ये train covers a distance of twelve kilometre in twelve minutes, It, if its speed is decreased by 5 km per hour, then the time taken by it to cover 22 kilometers will be. कहा गया कि कोई ट्रेन जो है वो 12 किलोमीटर 12 मिनट में तय करती है, 12 मिनट में 12 किलोमीटर, यानी हम कह सकते हैं 60 मिनट में 60 किलोमीटर, यानी उसकी स्पीड हो गई 60 किलोमीटर प्रति घंटे। अब कहा गया उसकी स्पीड 5 किलोमीटर प्रति घंटे घटा दी जाती है, यानी वो 55 की स्पीड से जाती है। पूछा क्या गया 22 किलोमीटर चलने में कितना समय लगेगा। आपको पता है 22 किलोमीटर अगर 55 की स्पीड से आएगी तो बाईस बटे पचपन घंटे लगेंगे, या 60 से गुणा कर दीजिए तो आपका आ जाएगा मिनट, तो ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पच्चीस पचपन, पाँच से एक कटेगा बारह हो जाएगा, बारह दूना चौबीस, यानी चौबीस मिनट लगने वाले हैं।
कहा गया sine theta plus cos theta upon sine theta minus cos theta is equal to three. तो आपसे कहा गया थीटा अगर एक्यूट एंगल हो तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी। देखिएगा अगर हम कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दें, यानी अंश में हर को जोड़िए तो टू साइन थीटा हो जाएगा, अंश में से हर को घटाएंगे two cos theta, two two cut जाएगा, यानी sine theta upon cos theta is equal to आ जाएगा फोर बाई टू, यानी टू बाई वन कह सकते हैं। साइन थीटा दो कॉस थीटा वन ले लो तो हो जाएगा छः प्लस चार अपॉन आठ माइनस छः, छः चार दस अपॉन आठ में से छः घटेगा दो, डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा पाँच, आंसर हो गया। ठीक है, कहा गया the ratio of present ages of A and B is one is to three, यानी कि अगर इनकी भाई साहब की आयु एक्स है तो इनकी तीन एक्स वर्तमान में। कहा गया आफ्टर टेन ईयर्स, यानी दस साल बाद की बात करी जा रही है, इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात पाँच हो जाएगा। आपको पता पता होगा कि दस साल बाद ये कितने के हो जाएंगे, एक्स प्लस टेन के, ये भाई साहब थ्री एक्स प्लस टेन के, इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात पाँच हो जाएगा। इसका मतलब दो में इस दो से इसमें गुणा करिए, पाँच से इसमें, दोनों को बराबर कर दीजिए, यानी ये हो गया फाइव एक्स प्लस फिफ्टी बराबर सिक्स एक्स प्लस ट्वेंटी, यानी एक्स बराबर थर्टी। आपसे किसकी आयु पूछी गई, अगर बी की वर्तमान आयु बताइए तो बी बराबर तीन एक्स यानी कि नब्बे हो गए। कहा गया A can do a piece of work in fifteen days, A पंद्रह दिन में कोई कार्य कर सकता है, बी वही कार्य दस दिन में कर सकता है। कहा गया उन्होंने दोनों ने एक साथ कार्य करना शुरू किया और चार दिन तक साथ, साथ कार्य किया। ठीक है, तो आपसे कहा गया जो वर्क का हिस्सा बचा हुआ है वो कितना है, आपको पता है ये पंद्रह दिन में कर सकते हैं, दस दिन में। ठीक है, दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, पंद्रह गुणे दस बटे पंद्रह धन दस, यानी कि दोनों मिलके छः दिन में कर सकते हैं। छः दिन में कर सकते हैं, चार दिन किया है, यानी कि कितना हिस्सा बचा हुआ होगा, यानी चार बटे छः तो हो गया। अगर छः दिन में कर सकते हैं तो एक दिन में एक बटे छः करेंगे, चार दिन में चार बटे छः, यानी कि दो बटे तीन कार्य तो इन्होंने कर दिया, बचा कितना होगा, एक माइनस दो बटे तीन, यानी एक बटे तीन भाग बचा होगा। ऐसे भी कह सकते हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते थे कि ये तीस एलसीएम हो जाएगा, यानी कि ये दो कार्य करेगा एक दिन में, ये तीन कार्य, दोनों मिलके पाँच, चार दिन में बीस कर देंगे, बचा कितना है दस आउट ऑफ तीस, तो यानी एक बटे तीन भाग। ये प्रश्न देख लो, कहा गया x times of five minus two by x is equal to five by x, तो आपको x square plus one upon x square की वैल्यू निकालें। एक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा five x minus two is equal to five by x, यानी हम कह सकते हैं five x minus five by x is equal to two, five से डिवाइड कर दो तो x minus one by x is equal to two by five, और अगर x minus one by x two by five है तो x square plus one upon x square कितना हो जाएगा, टू बाई फाइव का होल स्क्वायर यानी चार बटे पच्चीस और धन दो, यानी दो सही चार बटे पच्चीस हो जाएगा। समझ आ गया।
कहा गया the perimeter of a rectangle is 80 centimetre and its area is 375 centimetre square. अगर पेरीमीटर 80 है तो एल प्लस बी कितना हो जाएगा 40, क्योंकि 2 times of L plus B होता है पेरीमीटर। और आपको एरिया दिया गया है एल बी बराबर 375। आपको सीधे दिख रहा होगा एल बराबर 25, बी बराबर 15, ये 25 हो गया, ये 15 हो गया, 25 15 40, 25 गुणे 15 375। तो कहा गया what is the difference between length and width, 25 15 का अंतर पूछा गया, 10 आपका आंसर हो गया। या आप ऐसे कह सकते हैं एल माइनस बी बराबर होता है अंडर रूट में एल प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी 1600 minus four times of L B, यानी कि 1500, यानी 1600 माइनस 1500 तो आपका कितना हो जाता है 100, 100 का वर्गमूल, 100 का वर्गमूल कितना होता है मैंने पूछा, बता दीजिए आप, ठीक है। कहा गया sine seven x is equal to cos eleven x, sine A बराबर कॉस बी अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे, यानी कि अट्ठारह एक्स बराबर नब्बे तो एक्स बराबर पाँच अंश। पूछा कितना गया टेन नाइन एक्स यानी टेन पैंतालीस, आंसर वन। ये प्रश्न देखिएगा, कहा गया ए बी एक वृत्त का व्यास है, ए बी एक वृत्त का व्यास है, ये आपका ए बी हो गया, ठीक है। कहा गया ए पर खींची गई एक स्पर्श रेखा पर सी एक बिंदु है। पहले मैं ए बी का नामकरण कर दे रहा हूँ, पहले ए पे स्पर्श रेखा, ये ए है, ये बी है, इस पे कोई बिंदु मान लो यहाँ पे सी है, ठीक है। कहा गया ए बी बराबर चौबीस है, यानी ए बी बराबर पूरा चौबीस दिया गया, ठीक है। कहा गया और ए सी बराबर सात है, ए सी बराबर सात है तो बी सी की लंबाई निकालनी, ये लंबाई निकालनी। आपको पता होगा कि ये परपेंडिकुलर होता है, सी कोई बिंदु है, ए सी की लंबाई सात है, ये पूरा चौबीस है, अगर ये परपेंडिकुलर है तो बी सी कितना हो जाएगा पच्चीस, क्योंकि हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, बात खत्म। कहा गया कि द बर्थ डेट, अच्छा पहले वो पढ़ लेते हैं। कहा गया the following bar chart represents the birth rate of six different countries, study the bar chart and answer the question below. ये बर्थ रेट दिखा रहा है, ठीक है, अलग अलग कंट्रीज का। कहा गया birth rate of country E, birth rate of country is what percent of birth rate of country A. जो छत्तीस है वो कंट्री ए का कितना प्रतिशत, आपको पता है कंट्री ए का है बीस, तो आपसे पूछा गया छत्तीस जो है वो बीस का कितना परसेंट है, आप कहेंगे छत्तीस बटे बीस गुणे सौ, बीस इक्यानवे बीस, बीस पंचे सौ, छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी प्रतिशत, बात खत्म। कहा गया the average of A B C is eighteen, अगर ए बी सी का एवरेज एटीन है तो इनका सम कितना हो जाएगा अट्ठारह तीन चौवन। कहा गया सी डी ई का जो एवरेज है वो बारह है, यानी सी डी ई का सम कितना हो जाएगा बारह तीन छत्तीस। और कहा गया ई और एफ का जो एवरेज है वो साढ़े छः, यानी ई और एफ का सम कितना हो गया तेरह। और कहा गया ई और सी का एवरेज जो है वो साढ़े तीन है, यानी ई और सी का सम कितना हो गया सात। तो कहा गया what is the average of A B C D E F, सबको जोड़ दो, सबको जोड़ दो। तो आप क्या कर सकते हो, देखो आ, जोड़ोगे कि घटाओगे कि क्या करोगे? एक मिनट, आपको क्या निकालना है, A B C D E F, ठीक है। हम्म, आप इन दोनों को जोड़ो और इसमें से क्या घटा दो, नहीं ऐसे ना करो, इन तीनों को जोड़ो, इन तीनों को जोड़ो, इसमें से ये वाला घटा दो। तो अगर आप करोगे A plus B plus C plus D plus E plus E plus F और फिर ई घटेगा, यानी ये कैंसिल हो जाएगा, और आप देख पा रहे होंगे कि सी से सी कट जाएगा, सॉरी इस सी से ये सी कट जाएगा, कोई सा एक सी काट दीजिए। यानी आप क्या काम कर रहे हैं, इक्वेशन वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री को जोड़ रहे हैं और चार उसमें से घटा दे रहे हैं, यानी आपका बचा कितना, A plus B plus C plus D plus E plus F बराबर चौवन छत्तीस नब्बे तेरह, एक सौ तीन में से सात घटेगा छियानबे, ठीक है। यानी कि ये हो गया आपका A plus B plus C plus D plus E plus F बराबर छियानबे। तो इनका औसत क्या हो जाएगा, बटे छः इधर लगाइए, बटे छः इधर लगाइए, यानी सोलह हो गया। कहा गया A square plus one upon A square is equal to ninety eight, तो A cube plus one upon A cube, आपको पता है A plus one by A क्या हो जाएगा, अंडर रूट में A square plus one upon A square plus two, यानी कि अंडर रूट में सौ, यानी कि इसकी वैल्यू हो गई दस। और अगर A plus one by A is equal to K होता है तो A cube plus one upon A cube कितना होता है, K cube minus three K, यानी कि टेन का cube minus three into ten, एक हज़ार में से तीस घटेगा नौ सौ सत्तर, ठीक है। कहा गया द पाई चार्ट सोच वही वाला है हिंदी अंग्रेजी फिजिक्स वाले टीचर्स की। कहा गया what is the difference between total number of teacher who teach physics and maths and total number of teacher who teach chemistry and biology. Physics और मैथ्स जो पढ़ाते हैं उनका और केमिस्ट्री और जो बायोलॉजी पढ़ाते हैं उनका अंतर क्या होगा। फिजिक्स और मैथ मिलके बत्तीस प्रतिशत लोग पढ़ाते हैं और केमिस्ट्री और बायोलॉजी कितने लोग पढ़ाते हैं, छत्तीस प्रतिशत, तो इनका अंतर कितना हो जाएगा, चार प्रतिशत। टोटल टीचर्स हैं एक सौ पैंसठ, उसका चार परसेंट कितना हो जाएगा, सोलह सौ पचास बटे पच्चीस कर दो, हो गया पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, छाछठ परसेंट हो जाएगा, ओ सॉरी छाछठ टीचर्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, छाछठ टीचर्स, छाछठ टीचर्स। ये प्रश्न देखिएगा, सड़ा हुआ प्रश्न तो नहीं कहूँगा लेकिन अच्छा प्रश्न है। कहा गया when an article is sold for 720 then there is a profit of X percent, when the same article is sold for 750 the profit is X plus five percent, what is the value of X. देखो 720 में हमने बेचा तो एक्स परसेंट का प्रॉफिट है, केवल एक्स, और इससे कितना बढ़ जाते हैं, तीस और बढ़ जाते हैं, तीस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो हमारा जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो पाँच परसेंट बढ़ जाता है, यानी कि वस्तु के सीपी का पाँच परसेंट तीस के बराबर है, यानी सीपी बराबर हो जाएगा छः सौ, पाँच परसेंट तीस, एक परसेंट बराबर छः, यानी कि हंड्रेड परसेंट बराबर छः सौ। अब सीपी छः सौ हो गया, तो आपसे कहा गया सात सौ बीस में बेचने पे एक्स परसेंट का प्रॉफिट होता था, अगर छः सौ की वस्तु को सात सौ बीस का बेचेंगे कितने परसेंट का प्रॉफिट, बीस परसेंट का, यही बीस एक्स के बराबर हो जाएगा।
कहा गया in the given figure T B is a chord which passes through centre of circle, यानी टी बी डायमीटर है, P T is a tangent to the circle, P T जो है वो टेंजेंट है, स्पर्श रेखा है, P T is equal to ten, P A is equal to five, A B is equal to X. आपसे रेडियस पूछी गई, ध्यान से देखिएगा, पी ए इज इक्वल टू कितना है five, A B is equal to कितना है X, P T is equal to कितना है टेन, और आपको क्या दिया गया है, हाँ अब आपको पता होगा कि अगर पी टी स्पर्श रेखा है, पी ए बी सेकेंट है, तो हम कह सकते हैं P A into P B बराबर पी टी का स्क्वायर यानी कि सौ, यानी आप कह सकते हैं पाँच इंटू पाँच प्लस एक्स बराबर सौ, यानी एक्स बराबर हो गया पंद्रह। अब आपका ये पंद्रह हो गया, ठीक है। देखिएगा आपको निकालना क्या है, ये आपका हो गया पंद्रह, एक मिनट, ये हो गया पंद्रह। आपको पता है ये राइट एंगल है, ये दस है, ठीक है, और ये कर्ण जो है इतना पंद्रह है, ये पाँच है, यानी ये पूरा पी ए बी, अगर हम बात करें पी ए बी की तो पी ए बी पूरा कितना हो जाएगा, या मैं पी बी की बात करूं, आप देखिएगा ऐसे देखिए, आपको पता है पी ए पाँच है, इतना पाँच है, और ये ए बी एक्स है, यानी कि ये पंद्रह है, यानी पूरा कितना हो गया बीस। और आपको पता है कि जो ओ टी है वो केंद्र से किसी स्पर्श रेखा के स्पर्श बिंदु को मिलाई गई रेखा, तो इस पे लंबवत होगी। अगर ये ट्रायंगल पी टी बी को देखिए तो एक भुजा यानी आधार दस है, कर्ण बीस है, तो लंब यानी कि टी बी कितना हो जाएगा, टी बी बराबर हो जाएगा अंडर रूट पे बीस का स्क्वायर चार सौ माइनस सौ तीन सौ, ये तीन सौ को हम क्या लिख सकते हैं पाँच रूट या ऐसे दस रूट तीन। और अगर टी बी की बात करें तो टी बी क्या है, डायमीटर, यानी डायमीटर अगर दस रूट तीन है तो रेडियस कितनी हो जाएगी दस रूट तीन बाई दो, यानी पाँच रूट तीन सेंटीमीटर, यानी कि त्रिज्या कितनी होगी पाँच रूट तीन सेंटीमीटर। कहा गया A B C is an isosceles triangle where A B बराबर A C is equal to thirteen, A B C ये थर्टीन ये थर्टीन, ए डी मीडियन है साइड बी सी की, ए डी मीडियन है तो परपेंडिकुलर होगी, आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है। ए डी बराबर बारह, ए डी बराबर बारह, तो आपसे बी सी की लंबाई पूछी गई। आपको पता है ये बारह है, ये लंबवत है तो बी डी पाँच हो गया, और अगर ये मीडियन है तो इसको दो बराबर भागों में बांटेगी, यानी ये भी पाँच हो गया, पूरे बी सी की लंबाई पाँच पाँच दस हो जाएगी। इसकी वैल्यू बतानी है cos A upon cos A के plus one plus cos A upon cos A के माइनस वन। आप क्या काम करिए, गुणा कर दीजिए, मतलब हर बराबर कर दीजिए, तो हर बराबर करेंगे तो कितना हो जाएगा cos A into cos A के, यानी cos A upon sine A, cot A minus one बचेगा, cot A minus cos A, और इधर बचेगा cos A sorry cot A plus cos A, कॉस और कॉट में कंफ्यूजन हो रही है, कॉस है अपॉन नीचे क्या बच रहा है कॉस एक स्क्वायर है माइनस वन जो कि होता है कॉट स्क्वायर है, और ये बराबर दिया गया दो। कॉस से कॉस से कट गया, two cot A upon cot square A is equal to two, यानी कि हम कह सकते हैं cot A upon cot square A is equal to one, यानी कॉट से इसकी पावर कट गई, कॉट ए बराबर एक, तो ए बराबर पैंतालीस अंश। कहा गया ये discount of thirty percent on the market price of a book enables Arun to get a pen of worth sixty rupees free. कहा गया कि एक वस्तु की अगर मार्केट प्राइस पे तीस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है तो साठ रुपये उसे छूट मिल जाता है। मतलब कि मार्केट प्राइस का तीस परसेंट है तो हमें साठ रुपये की पेन फ्री मिल जा रही है। यानी मार्केट प्राइस का जो तीस परसेंट है वो साठ के बराबर है, यानी एक परसेंट दो, यानी मार्केट प्राइस पूरा कितना है दो सौ। आपसे कहा गया अरुण कितना पे करता है किताब के लिए, दो सौ जब वो पे करता है तो साठ रुपए की पेन फ्री मिल जाती है, यानी कि उसने बुक के लिए कितना पे किया दो सौ माइनस साठ यानी एक सौ चालीस रुपये। अगला प्रश्न देखिएगा, ये प्रश्न सिंप्लीफिकेशन का बड़ा आसान सा है। एक बटे पाँच में एक बटे पाँच से डिवाइड करेंगे, एक एक का एक बटे पाँच में गुणा, तो यानी ऊपर एक बटे पाँच, इधर एक बटे पाँच ऑफ एक बटे पाँच, एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस में एक बटे पाँच से डिवाइड करेंगे तो एक बटे पाँच माइनस चार एक बटे पाँच डिवाइडेड बाई चार एक बटे पाँच को क्या लिख सकते हैं, पाँचों को बीस एक इक्कीस बटे पाँच, इक्कीस बटे पाँच में अगर एक सौ पाँच से डिवाइड करेंगे तो इक्कीस से एक सौ पाँच कट जाएगा पाँच, यानी एक बटे पाँच इंटू पाँच यानी एक बटे पच्चीस, और ये कितना लिखा हुआ पाँच बचे पच्चीस, यानी एक बटे पच्चीस माइनस एक बटे पच्चीस, खत्म होकर जीरो आंसर। कहा गया ये sum of money amount to seven five double zero in five years and eight five double zero in seven years at simple interest at the same rate of interest, the rate of interest is. कहा गया पाँच साल में पचहत्तर सौ हो जाता है और सात साल में पचासी सौ, यानी अगर आप देखें तो पाँच साल में पचहत्तर सौ, सात साल में पचासी सौ, यानी आप देख पा रहे होंगे सिंपल इंटरेस्ट हर साल समान ही मिलेगा, यानी दो साल में जो सिंपल इंटरेस्ट मिला है वो कितना है एक हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये से ही तो बढ़ा, यानी दो साल में अगर एक हज़ार रुपये मिलता है तो एक साल में पाँच सौ, यानी पाँच साल में कितना मिला होगा, पाँच साल की अगर हम बात करें तो पच्चीस सौ रुपये मिला होगा, यानी कि किसी राशि पे पच्चीस सौ रुपये ब्याज मिलने के बाद वो पचहत्तर सौ होती है, यानी मूलधन कितना हो जाएगा पाँच हज़ार, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि पाँच हज़ार रुपये पे हर साल पाँच सौ रुपये कितना, हर साल पाँच सौ रुपये आपने अभी निकाला था दो साल का एक हज़ार यानी एक साल का पाँच सौ, पाँच हज़ार रुपये पे अगर एक साल का सिंपल इंटरेस्ट पाँच सौ है तो कितना परसेंट हो जाएगी रेट ऑफ इंटरेस्ट, दस परसेंट। बात खत्म। कहा गया Bala decided to donate ten percent of his salary to PM care fund. On the day of donation he change his mind and donated R S eighteen hundred which was sixty percent of what he had decided earlier. How much is his salary. कहा गया कि बाला ने डिसाइड करा कि दस परसेंट अपनी सैलरी का, यानी कि बाला की सैलरी अगर हम एक्स माने तो एक्स का दसवां हिस्सा वो डोनेट करेगा, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि जिस दिन डोनेट करना था उसने अपना मन बदल लिया और जितना डोनेट किया वो जो जितना प्लान किया था, मतलब जितना पहले प्लान करा था उसका साठ परसेंट यानी उसका तीन बटे पाँच हिस्सा उसने केवल डोनेट किया।
यानी एक्स बटे दस का तीन बटे पाँच हिस्सा डोनेट किया, और ये रुपये के रुपये में अट्ठारह सौ के बराबर है। ये तीन से काटा ये छः सौ हो गया, छः सौ पंचे तीन हज़ार धाम तीस हज़ार, यानी कि सैलरी कितनी हो गई भाई साहब मिस्टर बाला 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 की तीस हज़ार, ठीक है। ये प्रश्न देखिएगा, कहा गया birth rate of which countries exactly fifty percent more than country D. Country D का है अट्ठारह, अट्ठारह से फिफ्टी परसेंट मोर यानी अट्ठारह का डेढ़ गुना, यानी अट्ठारह का डेढ़ गुना कितना होता है, अट्ठारह का नंबर अट्ठारह और आधा और, मतलब अट्ठारह का आधा और, यानी अट्ठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस किस कंट्री का बर्थ रेट है, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ, यहाँ नहीं, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया सी, ठीक है, कंट्री सी। तो I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और जितने लोग सीपीओ या सीजीएल मेंस देने जा रहे हैं उनको ऑल द वेरी बेस्ट. और ये शिफ्ट, मतलब ये शिफ्ट क्या है, ये पूरा सीएचएसएल के पेपर अगर आप एनालिसिस करके जा रहे हैं, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए कुछ होगा। Bye bye, take care, all the best for your all exams. Vande Mataram, जय हिंद।